वाटरलू का युद्ध 1815 में बेल्जियम में स्थित वाटरलू नामक स्थान पर लड़ा गया था। यह युद्ध नेपोलियन बोनापार्ट के जीवन का अंतिम युद्ध था। यह युद्ध फ्रांसीसी सेना, जिसका नेतृत्व नेपोलियन ने किया, और अंग्रेज सेना, जिसका नेतृत्व ड्यूक ऑफ वेलिंगटन ने किया, के मध्य हुआ था। फ्रांस की क्रांति के बाद नेपोलियन बोनापार्ट ने सत्ता संभाली और अधिकांश यूरोपीय देशों के साथ युद्ध करके फ्रांस को विजय दिलाई। अपनी सीमाओं के विस्तार और उपनिवेश की संख्या में वृद्धि की लालच में इस फ्रांसीसी तानाशाह ने बहुत से देशों पर युद्ध थोप और यूरोप के बड़े भाग को अपने अधिकार में कर लिया। सन 1812 में नेपोलियन ने रूस पर आक्रमण किया और रूस, ब्रिटेन तथा ऑस्ट्रिया की सेना से मुकाबले में पराजित होने के बाद बोनापार्ट की शक्ति क्षीण होना आरंभ हो गई और सन 1814 ईस्वी में उन्हें सत्ता छोड़नी पड़ी। उन्हें देश निकाला देकर एल्बा नामक द्वीप भेजा और वहां का शासन भी बोनापार्ट के हवाले किया, किंतु वो इस द्वीप में अधिक दिनों तक न रुके और भागकर फ्रांस चले गए और सौ दिनों तक दोबारा फ्रांस पर शासन किया।